So hello students, how are you? I hope all you are fine and doing well. So आज से हम लोग अपने बिजनेस स्टडीज़ के सारे चैप्टर्स के एमसीक्यू सीरीज़ को शुरू करने वाले हैं। बेसिकली इस सीरीज़ में हम दो दो चैप्टर के ग्रुप बना के एमसीक्यूज़ कवर करेंगे। आपको हर चैप्टर से हम लोग twenty twenty two, twenty twenty MCQs करेंगे एंड सेम जो भी हमारे ट्वेल्व चैप्टर्स हैं सारे ट्वेल्व चैप्टर का हम लोग एमसीक्यू करेंगे। एक वीडियो में हम लोग दो चैप्टर को कवर करेंगे। सो आज का जो हम लोग का चैप्टर है वो है हम लोग का Management है एंड प्रिंसिपल्स ऑफ Management है। सो आज इन दो चैप्टर का हम लोग एमसीक्यू करेंगे और जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बन सकते हैं इस दोनों चैप्टर से, वो सारे चैप्टर्स के, वो सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आज हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में कवर करेंगे। So let's start. सो जो फर्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, यहाँ पे लिखा है the process of creating an internal environment where individual work effectively and efficiently for achievement of goal is known as. आप लोग को हिंदी में भी क्वेश्चन लिखा है, जो आप लोग अगर कोई हिंदी नहीं, ये जो इंग्लिश मीडियम का है वो इंग्लिश के लिए इंग्लिश क्वेश्चन पढ़े, जो हिंदी मीडियम का है उसके लिए यहाँ पे हिंदी में भी क्वेश्चन को ट्रांसलेट करके लिखा है। सो आप लोग अपने लैंग्वेज के अनुसार जो आपके प्रेफरेंस है, जो लैंग्वेज आप लोग पढ़ना चाहते हैं, जो इस लैंग्वेज में आपको क्वेश्चन समझ आए उस क्वेश्चन, उस लैंग्वेज में आप क्वेश्चन पढ़िए एंड देन आंसर करने की कोशिश करिए। मैं क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको टेन में टेन सेकेंड्स का टाइम दूंगा कि आप लोग आंसर सोच लीजिए एंड देन उसके बाद मैं आंसर आपको बताऊंगा और वो आंसर क्यों है वो भी रीज़न दूंगा। सो क्वेश्चन है कि the process of creating an internal environment where individual work effectively and efficiently for achievement of goal is known as. आंतरिक वातावरण बनाने की प्रक्रिया जहां व्यक्ति लक्ष्य प्राप्ति के लिए प्रभावी ढंग और कुशलता से काम करता है, क्या कहलाता है वो? कोऑर्डिनेशन कहलाता है, डेलीगेशन कहलाता है, Management कहलाता है या प्लानिंग कहलाता है? यानी कि समन्वय कहलाता है, प्रतिनिधिमंडल कहलाता है, प्रबंध कहलाता है या योजना कहलाता है। तो आई होप अभी तक आप लोगों ने अपना आंसर बता दिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है Management। सो Management जो है वो इसका करेक्ट आंसर है, यानी कि the process of creating an internal environment, यानी कि Management ही वो प्रोसेस है जिसके द्वारा हम लोग इंटरनल इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं, जहाँ पे हर एक इंडिविजुअल इफेक्टिवली एंड इफिशिएंटली अपने काम को काम करता है, ताकि जो, जो हमारे गोल है, हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन का गोल है उसको अचीव किया जा सके। यहाँ पे दो वर्ड यूज हुआ है, इफेक्टिवली एंड इफिशिएंटली। आपको इन दोनों वर्ड की मीनिंग पता होनी चाहिए। आपको एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन अराइज कर सकता है कि इफेक्टिवली क्या होता है एंड इफिशिएंटली क्या होता है। जहाँ पे काम को समय पे कंप्लीट कर लिया जाता है, जैसे कि आपको अगर काम दिया जाता है कि आप एक हफ्ते के अंदर ये सारे एमसीक्यू करके दिखाइए, एक हफ्ते के अंदर आप सारे चैप्टर्स को पढ़ के दिखाइए, अगर आप काम को टाइम पे कंप्लीट कर लेते हैं तो आप होते हैं इफेक्टिव। जब आप काम को टाइम के अंदर कंप्लीट कर लेते हैं तब आप होते हैं इफेक्टिव। और अगर आपको कोई काम दिया गया है करने के लिए, अगर आपको चालीस यूनिट कोई सामान बनाने को कहा गया कि आप चालीस यूनिट ये सामान बनाइए, आप सामान बना दे रहे हैं, लेकिन जो उसमें कॉस्ट लग रही है, आपकी कॉस्ट लग रही है वो काफ़ी ज़्यादा लग रही है, तो अगर आप कॉस्ट ज़्यादा लगा दे रहे हैं तो वो आपका इफिशिएंट, इफिशिएंट नहीं होगा। अगर आप टाइम पे काम कंप्लीट कर ले रहे हैं तो इफेक्टिव होगा। जब आप कॉस्ट कम के साथ काम को अपने जो टारगेट आपको दिया गया है उसको कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका होगा इफिशिएंट। एंड अगर आप टाइम के अंदर जो गिवन पीरियड ऑफ टाइम है उसके अंदर अपने टास्क को कंप्लीट कर लेते हैं तो होते हैं आप इफेक्टिव। तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन बनता है कि एक जो मैनेजर है वो इफेक्टिव होना चाहिए या इफिशिएंट होना चाहिए। तो एक मैनेजर को दोनों होना चाहिए, इफिशिएंट भी होना चाहिए और इफेक्टिव भी होना चाहिए। अब बात ये आती है कि इसको याद कैसे रखें कि इफेक्टिव में क्या होता है और इफिशिएंट में क्या होता है। तो इफेक्टिव, देखिए आप लोग स्पेलिंग पढ़िए, ई इफेक्टिव में टी आ रहा है तो यहाँ पे टाइम बॉन्ड है, तो इफेक्टिव में टी, इसको याद करने का एक छोटा ट्रिक है मैं वो आपको बता रहा हूँ। तो इफेक्टिव को आप लोग इस तरह से याद कर सकते हैं कि इसमें टी आ रहा है तो ये टाइम बॉन्ड के लिए हो, और इफिशिएंटली में आपका कॉस्ट कम लगे और टाइमली कंप्लीट हो जाए तो वो इफेक्ट, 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 इफिशिएंट वाला होगा, ठीक है। तो इसका, इस क्वेश्चन का पहला आंसर, क्वेश्चन का आंसर क्या है, Management. तो Management ही वो प्रोसेस है जहाँ पे इंटरनल एनवायरनमेंट को क्रिएट किया जाता है, जहाँ पे सारे इंडिविजुअल अपने वर्क को इफेक्टिवली एंड इफिशिएंटली कंप्लीट करें ताकि ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल हो उसको अचीव किया जा सके। ओके, सेकेंड क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, एक सेकेंड। हाँ, सो सेकेंड क्वेश्चन यहाँ से शुरू होता है। So management is a process, management एक प्रक्रिया है, प्रबंधन एक प्रक्रिया है। क्यों है? क्योंकि it involve a series of steps, इसमें कई सारी श्रृ-, श्रृंखलाएं शामिल हैं। It lead a systematic working, यह व्यवस्थित कार्य की ओर ले जाता है। थर्ड ऑप्शन है it involve one single activity, यह एकल गतिविधि शामिल है, इसमें एक ही एक्टिविटी है इसलिए इसको प्रक्रिया कहा जा रहा है, या नन ऑफ द अबव। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Management एक प्रोसेस क्यों है? Management एक प्रोसेस क्यों है, यानी कि प्रबंधन एक प्रक्रिया क्यों है? आप लोग को मैं टाइम दे रहा हूँ, जब तक मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ आप एक और वो इसके ऑप्शंस पढ़ रहा हूँ तब तक आप लोग अपना आंसर बता दीजिए। तो Management इस प्रोसेस क्यों है? क्योंकि ये इसमें कई सारी सीरीज ऑफ स्टेप्स हैं। Management क्या है? Management के स्टेप्स क्या क्या है? जो प्लानिंग है, ऑर्गेनाइजिंग है, स्टाफिंग है, डायरेक्टिंग है, कंट्रोलिंग है, ये क्या है? इसके स्टेप्स हैं, इसके पार्ट्स हैं। तो Management इसलिए इसको सीरीज ऑफ स्टेप्स कहा जाता है। Management को प्रोसेस इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें कई सारी सीरीज रहती हैं, कई सारे स्टेप्स रहते हैं, तो इसमें चरणों की श्रृंखला शामिल है, इसलिए इसको सीरीज ऑफ स्टेप्स कहा जाता है। So management is a process because it involve a series of steps. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ, जो कि है व्हेन अ वर्कर अचीव, देखिए वही वाला क्वेश्चन आ गया, इफेक्टिव एंड एफिशिएंट वाला। So when a worker achieve target production of 100 unit at a higher cost, वो उसको जो टारगेट दिया गया था वो तो अचीव कर लिया, लेकिन वो जो है वो हायर कॉस्ट पे अचीव किया है, वो जो उसमें कॉस्ट लग रही है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो Management जो मैनेजर है वो क्या है, इफेक्टिव है, इफिशियंट है, वो क्या है? तो इस केस में मैनेजर क्या है, इफेक्टिव तो है क्योंकि वो टारगेट को अचीव कर लिया टाइम पे, लेकिन जो उसमें कॉस्ट लग रही है वो काफ़ी ज़्यादा लग रही है, तो वो क्या है, इफिशियंट तो नहीं होगा क्योंकि जो कॉस्ट लग रही है वो काफ़ी ज़्यादा लग रही है। इफिशियंट में हम लोग कॉस्ट तो, तो कम रखना है ना, तो इफिशियंट तो हो नहीं सकता, इफिशियंट नहीं होगा यानी कि कुशल नहीं होगा, ठीक है। बोथ इफेक्टिव एंड इफिशियंट तो अपने आप हट गया क्योंकि इफेक्ट जब इफिशियंट नहीं है तो ये ऑप्शन अपने आप गलत हो गया। बचा हमारे पास दो option, effective and none of the above. तो इफेक्टिव क्या होता है, जब टाइम पे टारगेट को अचीव कर लिया जाता है तो वो होता है effective. When a worker achieve a target production of 100 unit at a higher cost he is, जब एक श्रमिक उच्च लागत पर 100 यूनिट का लक्ष्य उत्पादन प्राप्त करता है तो वह होता है इफेक्टिव होगा। सो इफेक्टिव ये होगा क्योंकि वो उसको जो टारगेट दिया गया था उसको वो अचीव कर लिया at a given period of time, जो टाइम उसको पीरियड दी गई थी उसके थ्रू वो उसको अचीव कर लिया। तो इसका आंसर होगा सेकेंड यानी कि इफेक्टिव। बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। अब आगे, a good manager focus on, एक अच्छा प्रबंधन किस चीज़ पे, एक अच्छा प्रबंधक किस चीज़ पर ध्यान देता है, किस चीज़ पर फोकस रखता है उसका। प्रोस्पेरिटी ऑफ Management, प्रबंधन की समृद्धि, प्रोस्पेरिटी ऑफ एम्प्लॉय, प्रबंधन की समृद्धि, सॉरी कर्मचारियों की समृद्धि, prosperity of both management and employ यानी कि प्रबंधन और कर्मचारियों दोनों की समृद्धि के लिए, या नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई नहीं। तो जो एक अच्छा मैनेजर है वो किस चीज़ पे फोकस करेगा, वो Management के भी, Management की समृद्धि पे भी फोकस करेगा, एम्प्लॉय की भी समृद्धि पे फोकस करेगा यानी कि कर्मचारियों की समृद्धि पे भी फोकस करेगा और प्रबंधन की समृद्धि पे भी फोकस करेगा। यानी कि इसका आंसर क्या होगा, C, prosperity of both management and employ. Management के अगर वो अगर इसके प्रोस्पेरिटी के लिए काम करेगा तो इसके जो ऑर्गेनाइजेशन गोल है वो अचीव होगा, एम्प्लॉय को अगर मोटिवेट रखेगा उनके समृद्धि के लिए काम करेगा तो और अच्छे से उस, उस जो ऑर्गेनाइजेशन गोल है उसको अचीव करने के लिए वो अपना अच्छा परसेंटेज, अच्छे काम करेंगे, अच्छे उनके लिए और मोटिवेटेड रहेंगे और वो काम अच्छे तरीके से करेंगे। तो जो एक अच्छा मैनेजर है वो एम्प्लॉय और जो ऑर्गेनाइजेशन गोल है उसको दोनों को ध्यान में लेके रखना पड़ेगा उसको। अगला क्वेश्चन फिफ्थ है, management manager apply management principle by using creativity, this is related to, यानी कि प्रबंधन रचनात्मक का, रचनात्मकता का उपयोग करके प्रबंधन के सिद्धांतों को लागू करते हैं। यह संबंधित है किस चीज से संबंधित है, management as a science, management as an art, management as an both art and science और management as a profession. So management as a science, जहाँ पे एक सिस्टमेटिक नॉलेज आपको दी जाती है उसी को आप यूनिवर्सल, वो यूनिवर्सल वैलिडिटी होती है उसको आप या कहीं भी यूज़ करेंगे ऑल ओवर वर्ल्ड, वो सेम ही रिस्पॉन्स देगा। यानी कि अगर कोई साइंस का आपको, आप लोग खुद सोचिए, कोई साइंस का एक्सपेरिमेंट है, अगर आप उसको जैसे सपोज एप्पल वाला एग्जाम्पल लेते हैं न्यूटन का, अगर एप्पल आप यहाँ गोरखपुर में गिराएंगे तो भी वो नीचे गिरेगा, अगर एप्पल आप अमेरिका में गिराएंगे तो भी वो नीचे आएगा ड्यू टू ग्रेविटी।
लेकिन जो Management अगर जो आर्ट है वो अगर कोई कला है तो अगर वो कोई अपने तरीके से करेगा तो वो कोई और कला करेगा, अगर कोई अपनी तरह अगर कोई और कला कर रहा है तो वो हर कला क्या है, आर्ट क्या है, जो भी कोई करेगा तो उसमें क्रिएटिविटी ला सकता है, अपनी तरफ से कुछ ऐड ऑन कर सकता है, तो होता है आर्ट। साइंस क्या है, अगर आप यहाँ पे कर रहे हैं तो भी वही रिस्पॉन्स मिल रहा है, कहीं और कर रहे हैं तो भी वही रिस्पॉन्स मिल रहा है। और Management as art and science, जैसे कि मैंने बताया कि आर्ट एंड साइंस, आर्ट का मैंने आपको डिस्क्राइब किया, साइंस क्या है, जो अगर आप यहाँ पे कर रहे हैं तो भी वही रिस्पॉन्स मिल रहा है, कहीं और कर रहे हैं तो भी वही रिस्पॉन्स मिल रहा है। एंड प्रोफेशन क्या है, Management as a profession, profession क्या है कि आपको जहाँ एक सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है उसको पढ़ना है एंड देन आफ्टर उसी को आपको परफॉर्म करना है। तो manage-, manager apply management principle by using creativity. तो क्रिएटिविटी किस में यूज़ कर सकता है, साइंस में तो यूज़ नहीं कर सकता कि हाँ यहाँ पे कुछ और एड ऑन किया अपने तरफ से तो उसका रिस्पॉन्स अलग मिलेगा। जो साइंटिफिक प्रिंसिपल है वो हर जगह सेम रहेंगे, तो इसमें आप क्रिएटिविटी नहीं यूज़ कर सकते। ये ऑप्शन अपने आप एलिमिनेट हो गया। प्रोफेशन वाला अपने आप एलिमिनेट हो गया। यहाँ पे भी साइंस का रोल आ रहा है तो ये भी अपने आप एलिमिनेट हो जाएगा। साइंस क्योंकि Management में क्रिएटिविटी, जब Management एज अ साइंस हो जाएगा तो उसमें हम लोग क्रिएटिविटी नहीं यूज़ कर सकते। सो बचा मिला जुला के एक ऑप्शन जो कि है Management एज एन आर्ट, यानी कि जब आर्ट या जब Management एज अ आर्ट को हम लोग लेके चलेंगे तो इसमें हम लोग अपनी क्रिएटिविटी यूज़ कर सकते हैं, इसमें हम लोग अपने हिसाब से चेंजेस ला सकते हैं, अपने हिसाब से इसमें जो प्लस पॉइंट है उसको ऐड कर सकते हैं। तो ये जहाँ चीज़ें आ जाती हैं, क्रिएटिविटी चीज़ आ जाती है, तो वो उसमें हम लोग लेके चलेंगे Management as a art. सो यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, question number 6, liaison with the outside world with is is the function of, यानी कि बाहरी दुनिया से संपर्क कौन सा लेवल रखता है, टॉप लेवल रखता है, सुपीरियर लेवल, सुपरवाइजरी लेवल लगता है, मिडिल लेवल लगता है या ऑल ऑफ द अबव। यानी कि बाहरी दुनिया के साथ संपर्क कौन रखता है, अगर ऑर्गेनाइजेशन है उसमें कुछ काम चल रहा है, बाहर से रॉ मटेरियल लाना है कि गवर्नमेंट से परमिशन लानी है, तो वो सब काम कौन करेगा, वो सब काम किसका है, कौन देखेगा कि अगर हमें रॉ मटेरियल घट गया तो यहाँ से जाते हैं लेते आते हैं, हमारे यहाँ कुछ और चीज़ें आ गई, कोई गवर्नमेंट से परमिशन लेनी हो, कोई अगर नई फैक्ट्री खोलनी हो तो गवर्नमेंट से लैंड खरीदने के लिए ऑर्डर लेके आना हो, तो वो सब कौन देखता है, बाहरी दुनिया से संपर्क कौन रखता है। सुपरवाइजरी लेवल का काम क्या होता है, चीज़ों को देख रेख करना है। मिडिल लेवल का क्या काम होता है, कोऑर्डिनेट करना, ऊपर से, अ, सॉरी टॉप लेवल से लेकिन लोअर लेवल तक जो कोऑर्डिनेशन काम रहता है, चीज़ों को देखना, Management, Management जो हो रहा है उसको देखना, ये काम होता है मिडिल लेवल का। सुपरवाइजरी लेवल का क्या काम होता है, जो यहाँ से मिडिल लेवल से आपको ऑर्डर मिल रहा है उसको निभाने के लिए जो रोल होता है वो सुपरवाइजरी लेवल का होता है। यानी कि जो टॉप लेवल रहता है, बच्चा मिला जुला के टॉप लेवल, तो टॉप लेवल का ही काम रहता है बाहरी दुनिया से संपर्क रखना। ये जो सुपरवाइजरी लेवल है, जैसे ये लेवल आप लोग देखिए, जब पहले टॉप लेवल होता है, आप लोग सब जानते होंगे इसका जो ये बनता है, ये आप लोग देखे होंगे, ये टॉप लेवल होगा, ये टॉप लेवल है आपका, ये मिडिल लेवल है, ये सुपरवाइजरी लेवल है। यानी कि जो टॉप लेवल है वही आपका पूरा रिस्पॉन्सिबल रहता है बाहरी दुनिया से संपर्क करने के लिए, बाहरी जो भी आउटसाइड यानी ऑर्गेनाइजेशन से बाहर का जितना भी काम हो रहा है वो सारा काम है आपका टॉप लेवल का, वही सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है, उसी का सारा जिम्मे रहता है कि अगर बाहर से कुछ भी संपर्क करना है, कुछ भी आपके बाहरी दुनिया से, ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के बाहरी दुनिया से कोई भी अगर कांटेक्ट रखना है ऑर्गेनाइजेशन को लेके, ऑर्गेनाइजेशन के वेलफेयर के लिए, तो वो टॉप लेवल का काम है, वो टॉप लेवल देखता है। ओके, हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन पे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है coordination is more important in an organisation, यानी कि एक संगठन में समन्वय अधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि परफॉर्मिंग और dealing with single function, performing और dealing with multiple function, performing और डीलिंग विथ मैन्युफैक्चरिंग गुड, या ऑल ऑफ द अबव। यानी कि कोऑर्डिनेशन इंपॉर्टेंट क्यों है? कोऑर्डिनेशन एक कोऑर्डिनेशन क्या होता है, यानी कि तालमेल, एक तरह से आप लोग हिंदी वर्ड इसको कह सकते हैं तालमेल, आप आमतौर की भाषा में इसको तालमेल हम लोग कह सकते हैं। So coordination is important in organisation because, क्यों इंपॉर्टेंट है ऑर्गेनाइजेशन में तालमेल यानी कोऑर्डिनेशन कहे तो क्यों इंपॉर्टेंट है? एकल कार्य से निपटना या व्यवहार करना, कई कार्यों का प्रदर्शन या व्यवहार करना, वस-, विन-, विनियमन वस्तुओं के साथ प्रदर्शन या व्यवहार करना, या ऑल ऑफ द ये सारे। तो बेसिकली इस आंसर, क्वेश्चन का सॉरी आंसर है performing and dealing with multiple function. So अगर हमें मल्टीपल फंक्शन से बाहर है, हमारे ऑर्गेनाइजेशन में कई सारे काम एक साथ चल रहे हैं, तो अगर हमारा कोऑर्डिनेशन बढ़िया नहीं रहेगा तो कहीं ना कहीं हमारे जो प्रोसेस चल रहा है उसमें ब्लेच आ जाएगा, उसमें दिक्कत आएगी। अगर एक कंपनी है, वहाँ पे है कहीं मान लीजिए कहीं पैकेट बन रहा है, कहीं उसको पैकेजिंग हो रही है, कहीं टॉफ़ी बन रहा है, कहीं रॉ मटेरियल से उस टॉफ़ी को पिघलाया जा रहा है, कहीं चीनी पिघलाया जा रहा है, तो यानी कि अगर इस सारे प्रोसेस जो है उसमें कोऑर्डिनेशन बढ़िया नहीं हुआ तो कहीं ना कहीं जो फाइनल प्रोडक्ट बन के आ रहा है उसमें दिक्कत आएगी। और कोऑर्डिनेशन क्यों यहाँ पे इंपॉर्टेंट है हो जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल फंक्शन है, कहीं से हम रॉ मटेरियल ला रहे हैं तो उसको फिर हम कहीं पिघला रहे हैं, कहीं उसकी रिफाइनिंग की जा रही है, कहीं पैकेट बनाए जा रहे हैं तो कहीं उसको पैक किया जा रहा है, देन आफ्टर वो सेल हो रहा है, इसमें मल्टीपल फंक्शन इन्वॉल्व हैं। तो इसमें इस जो ये प्रोसेस है उसमें हमें कोऑर्डिनेशन इंपॉर्टेंट है, यानी कि अगर कोऑर्डिनेशन नहीं रहेगा तो उतनी बढ़िया तरीके से हम चीज़ों को, इस प्रोसेस को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर था आपका performing and dealing with multiple function, that's why coordination is important in an organisation. I hope आपको ये चीज़ें समझ आई होंगी। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। The process by which a manager integrate and synchronize the activity different department is called. तो वह प्रक्रिया जिसके द्वारा एक प्रबंधक विभिन्न विभागों की गतिविधियों को एकत्रित और सिंक्रोनाइज करता है वो कहलाती है, क्या कहलाती है वो? Management, Management कहलाएगा, कंट्रोलिंग या कंट्रोलिंग कहलाएगा, प्लानिंग कहलाएगा या कोऑर्डिनेशन कहलाएगा। Management क्या होता है? The process by which we get things done by others with the help of other.
तो Management तो होगा नहीं, कंट्रोलिंग नहीं होगा। कंट्रोलिंग क्या होता है, जहाँ पे हम चीज़ों को कंट्रोल देखते हैं कि जो हमारा चीज़ था वो वैसे हो रहा है या नहीं हो रहा है। प्लानिंग क्या होता है, जो हम अपना टारगेट सेट करते हैं कि हमें इस चीज़ को ऐसे ऐसे सेट करना है, ऐसे ऐसे अचीव करना है। प्लानिंग तो होगा नहीं, योजना नहीं होगा, कंट्रोलिंग नहीं होगा, Management नहीं होगा। तो इसका बचा आंसर ऑप्शन कोऑर्डिनेशन। तो कोऑर्डिनेशन होगा इसका आंसर। कोऑर्डिनेशन क्या होता है, मैंने आपको बताया कि तालमेल, आपसी तालमेल। The process of by which a manager integrate and synchronize the activity of different department is called coordination. एक सारी एक्टिविटीज को एक साथ विभिन्न एक साथ लाना और उसको एक साथ देखना, सिंक्राइज करना, वो क्या कहलाता है? कोऑर्डिनेशन, यानी कि समन्वय। इसको क्या कहेंगे हम लोग? कोऑर्डिनेशन कहेंगे। ओके, हम लोग अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। I hope मैं अभी जो भी आपको बता रहा हूँ वो सारी चीज़ें समझ आ रही होंगी। अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप डायरेक्ट पूछ सकते हैं। एंड आफ्टर ये सेशन, मैं इस सेशन के बाद आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आपको जो भी दिक्कत आ रही है, जो भी जो पीडीएफ से आप पढ़ना चाहते हैं, बाद में पढ़ना चाहते हैं, तो सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। तो question number nine, management, management work with the following objective. Management किस ऑब्जेक्टिव से काम करता है? एक ऑप्शन इसका नीचे है, एक just a second, just a second. Okay, so management किस, बेसिक क्वेश्चन ये है कि Management किस प्रिंसिपल से काम करता है। ऊपर क्वेश्चन चला गया, वो दिख नहीं रहा होगा। सो क्वेश्चन मैं आपको रिपीट कर देता हूँ। प्रबंधन निम्नलिखित उद्देश्यों के साथ काम करता है। किस उद्देश्य के साथ काम करता है? मैं जो आपका Management है वो किस ऑब्जेक्टिव से काम करता है? ऑब्जेक्टिव ऑफ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, लाभ अधिकतम करने के उद्देश्य से, अपने प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए। ऑब्जेक्टिव ऑफ सेल मैक्सिमाइजेशन, अपनी सेल्स को मैक्सिमाइज करने के लिए, अपनी बिक्री को बढ़ाने के लिए। Objective of becoming market leader, market leader बनने के उद्देश्य से, या मल्टीपल ऑब्जेक्टिव से। तो जो Management है वो किस उद्देश्य से काम करता है? मल्टीपल ऑब्जेक्टिव से। उसमें प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन भी रहेगा, सेल मैक्सिमाइजेशन भी रहेगा एंड मार्केट लीडर बनने का भी जो उद्देश्य है वो भी इसमें शामिल रहेगा। यानी कि जो मार्केट, यानी कि जो Management है, प्रबंधन है, वो किस उद्देश्य से काम करता है? मल्टीपल ऑब्जेक्टिव से काम करता है, जिसमें आपका सेल्स मैक्सिमाइजेशन भी है, मार्केट लीडर बनने का भी उद्देश्य है और आपका जो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन है वो भी उद्देश्य है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। So providing good working condition and ensuring quality work is the function of, यानी कि काम करने की अच्छी स्थिति प्रदान करना और गुणवत्तापूर्ण काम सुनिश्चित करना, यह किसका कार्य है? टॉप लेवल का काम है, मिडिल लेवल का काम है या सुपरवाइजरी लेवल का काम है, या इन सब का काम है, यानी कि ऑल ऑफ द अबव। तो मैंने आपको बताया कि जो टॉप लेवल का काम है वो है कि बाहरी दुनिया से संपर्क करना। जो भी प्लान एंड पॉलिसी बनती है वो कौन बनाता है? टॉप लेवल बनाता है। बाहरी दुनिया से संपर्क कौन करता है? टॉप लेवल करता है। सुपरवाइजरी लेवल क्या करता है? जो भी इनको ऑर्डर मिलता है अपने अपर लेवल से उनको परफॉर्म करता है।
मिडिल लेवल का जो काम रहता है वो रहता है कि आप जो क्वालिटी ऑफ वर्क है, यानी कि जो वर्किंग एरिया है वो बेटर प्रोवाइड किया जाए, गुड वर्किंग कंडीशन प्रोवाइड की जाए, एंड जो चीज़ें प्रोड्यूस हो रही हैं उसकी क्वालिटी चेक करना कि हाँ वो जैसे जैसे काम हो रहा है वो सही तो हो रहा है, उसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। ये जो चेक करता है वो क-, कौन चेक करता है, किसका काम होता है, वो मिडिल लेवल का काम होता है। यानी कि मिडिल लेवल ही इंश्योर करता है कि जो काम हो रही है या जो वर्किंग कंडीशन है वर्कर्स की वो सही मिल रही है या नहीं मिल रही है। तो ये सारी चीज़ें कौन इंश्योर करता है, वो कौन इंश्योर करता है, मिडिल लेवल इंश्योर करता है। यानी कि काम करने की अच्छी स्थिति प्रदान करना और गुणवत्तापूर्ण काम सुनिश्चित करना, यह किसका कार्य है, यह मिडिल लेवल का काम है, मिडिल लेवल के लोगों का काम है। मिडिल लेवल में कौन आता है, टॉप लेवल में कौन आता है, सुपरवाइजरी लेवल में कौन आता है, ये मैंने आपको थ्योरी की क्लास में बता दिया कि कौन-कौन से लेवल में कौन-कौन आता है। तो आप लोग उसको देख लीजिएगा, उससे भी आप लोग को एक दो क्वेश्चन वहाँ से भी बन सकते हैं। आप लोग को बता देगा मैनेजर है, सेल्स मैनेजर है, या फिर वर्कर है, वो किस लेवल में आएगा, टॉप लेवल में आएगा या मिडिल लेवल में आएगा या सुपरवाइजरी लेवल में आएगा। तो ये सब चीज़ें हैं, इसको आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं एक एक मार्क्स के। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number 11, coordination is, coordination क्या है? A function of management, an essence of management, a part of management या none of the above. Coordination क्या है, समन्वय क्या है? Function of management, function of management यानी कि प्रबंधन का कार्य ये है, नहीं है। पार्ट ऑफ मैनेजमेंट, मैनेजमेंट का हिस्सा है, नहीं है। नन ऑफ द अबव को अभी हम लोग बाद में देखेंगे, यानी कि essence of management. Question number, sorry, option number B को देखिए, एन एसेंस ऑफ मैनेजमेंट, प्रबंधन का सार। अगर मैनेजमेंट में कोऑर्डिनेशन ना रहे तो मैनेजमेंट के सारे प्रोसेस धरे के धरे रह जाएँगे, कोई काम नहीं होगा उससे। यानी कि जो कोऑर्डिनेशन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मैनेजमेंट में। यानी कि अगर कोऑर्डिनेशन ना रहे तो मैनेजमेंट का एक भी प्रोसेस आगे नहीं बढ़ पाएगा। सो कोऑर्डिनेशन क्या है? An essence of management. Coordination is an essence of management. I hope आपको मैं जितना भी बताते जा रहा हूँ वो सारी चीज़ें आपको समझ आ रही हैं। अगर आपको नहीं समझ आएंगी तो जो मैं पीडीएफ आपको ये सेशन के बाद प्रोवाइड करूँगा आप लोग इसको देख लीजिएगा, एंड जो भी आपको डाउट रहेगा वहाँ से आप लोग जाके समझ लीजिएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। सो क्वेश्चन नंबर 12 है, as top level is responsible for the welfare and operation of whole organization, middle level is responsible for the welfare and operation of. So जैसा कि यहाँ पे लिखा है कि टॉप लेवल किसके लिए रिस्पॉन्सिबल रहता है, welfare and operation of whole organisation, यानी कि पूरी ऑर्गेनाइजेशन के वेलफेयर के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, हमारा टॉप लेवल रिस्पॉन्सिबल है। तो मिडिल लेवल किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल रहता है, किस चीज़ के लिए, किस चीज़ के वेलफेयर के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा? जैसा कि शीर्ष स्तर पूरे संगठन के कल्याण, यह पॉइंट आप लोग नोट करिए, जैसा कि शीर्ष स्तर पूरे संगठन के कल्याण और संचालन के लिए जिम्मेदार है, पूरे संगठन के कल्याण और संचालन के लिए कौन जिम्मेदार है? टॉप लेवल, यानी कि शीर्ष स्तर पे जो लोग हैं। मध्य स्तर के कल्याण और संचालन के लिए कौन जिम्मेदार है? मध्य स्तर किसके कल्याण और किसके वेलफेयर के लिए जिम्मेदार है? तो वर्कर के लिए, डिपार्टमेंट के लिए, या दोनों के लिए, या किसी के लिए नहीं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? वर्कर यानी कि कार्यकर्ता, डिपार्टमेंट यानी कि विभाग, और बोथ ए एंड बी यानी कि वर्कर एंड डिपार्टमेंट दोनों के लिए कौन, दोनों के वेलफेयर के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? मिडिल लेवल या नन ऑफ द अबव। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है बोथ ए एंड बी, यानी कि जो मिडिल लेवल है वो रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए? इनके बोथ डिपार्टमेंट एंड वर्कर्स के वेलफेयर के लिए और उनके जो भी उसके ग्रोथ के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है वो कौन है? तो हमारा मिडिल लेवल है। इनके वेलफेयर के लिए एंड ऑपरेशन के लिए जो भी चीज़ें इनके इनके ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है तो कौन रिस्पॉन्सिबल है? हमारा मिडिल लेवल रिस्पॉन्सिबल है। टॉप लेवल के किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? यहाँ पे देखिए लिखा है कि top level is responsible for the welfare and operation of whole organisation, यानी कि पूरे ऑर्गेनाइजेशन के वेलफेयर के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? टॉप लेवल। तो मिडिल लेवल किसके किसके वेलफेयर के लिए रिस्पॉन्सिबल है? हमारे डिपार्टमेंट के लिए एंड वर्कर्स के लिए। तो अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। The exploitive fully the growth potential of the organisation management is talking about which objective, यानी कि संगठन प्रबंध की विकास क्षमता का पूरी तरह से दोहन किस उद्देश्य की बात कर रहा है? Social objective, personal objective, organisational objective या इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव। द फिर से क्वेश्चन पढ़िए, the exploit fully the growth potential of organisation, यानी कि ग्रोथ की बात हो रही है किसकी? Organisational management is talking about which objective? Organisational objective की बात कर रहा है। जहां पे ऑर्गेनाइजेशन के ग्रोथ की बात हो रही है तो वो किस ऑब्जेक्टिव की बात कर रहा है? ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव की बात कर रहा है। क्वेश्चन में क्या पूछा है कि ऑर्गेनाइजेशनल ग्रोथ के लिए कौन सा ऑब्जेक्टिव जिम्मेदार है? तो कौन सा ऑब्जेक्टिव जिम्मेदार है? हमारा ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव जिम्मेदार है। सोशल ऑब्जेक्टिव किसके लिए जिम्मेदार होता है? समाज में अच्छी चीज़ें, वस्तुएं प्रवान हो, प्रोवाइड हो, हम जो चीज़ें कर रहे हैं उससे सोशल यानी कि समाज में कोई ऐसी ना हो कि ये हम समान वस्तु, हम जैसे तंबाकू, हमारा मान लीजिए एक फैक्ट्री, हम तंबाकू प्रोड्यूस कर रहे हैं तो समाज में उसके से बुरा इम्पैक्ट या नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, तो उसके लिए सोशल ऑब्जेक्टिव है। पर्सनल ऑब्जेक्टिव हम अपने लिए रखते हैं कि यानी कि हम अपना ग्रोथ कर सके, अपने प्रॉफिट जनरेट कर सके, ये हमारा पर्सनल ऑब्जेक्टिव होता है। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव क्या होगा? जहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन के ग्रोथ की बात हो तो वो हमारा ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव होगा। इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव क्या होगा? जहाँ पे हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहा है ऑर्गेनाइजेशन का, वो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव होगा। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की।
Which level of management is concerned to coordinate the activity of different department according to overall objective? यानी कि समग्र उद्देश्य के अनुसार विभिन्न विभागों की गतिविधियों का समन्वय करने के लिए प्रबंधन कौन सा स्तर संबंधित है? Top level, supervisory level, operational level या मिडिल लेवल। तो कौन सा डिपार्टमेंट है जो सबके कोऑर्डिनेट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हो, चाहे टॉप लेवल हो, चाहे मिडिल लेवल हो, चाहे सुपरवाइजरी लेवल हो। तो आप लोग ये देखिए, डायग्राम देखे होंगे, सॉरी एक सेकेंड, एक सेकेंड, जैसे ये डायग्राम है, ठीक है, यहाँ पे आपका टॉप लेवल आ जाता है, यहाँ पे आपका आ जाता है मिडिल लेवल, यहाँ पे आपका आता है सुपरवाइजरी लेवल। ये आपका सुपरवाइजरी हो गया, ये मिडिल हो गया, ये हो गया आपका टॉप लेवल। तो क्वेश्चन पूछा है कि कौन सा ऐसा लेवल है, कौन सा ऐसा लेवल है जो कोऑर्डिनेट करता है, चाहे वो टॉप लेवल हो चाहे वो सुपरवाइजरी लेवल हो, दोनों से मिलके। तो मिडिल लेवल जो है इधर टॉप लेवल से भी बात कर सकता है और जो मिडिल लेवल है यह नीचे सुपरवाइजरी लेवल से आप लोग बात कर सकता है। आप लोग डायग्राम के थ्रू समझिए कौन सा लेवल है जो दोनों से जुड़ा हुआ है, टॉप लेवल जुड़ा है या सुपरवाइजरी लेवल जुड़ा है या मिडिल लेवल जुड़ा है। तो आप लोग पाएँगे जो मिडिल लेवल है यानी कि मध्य स्तर का जो वो है लोग हैं वो दोनों लोग से जुड़े हैं, चाहे वो टॉप लेवल हो या चाहे सुपरवाइजरी लेवल हो। तो कौन सा level of management is concern to coordinate the activity of different department according to overall objective. तो मिडिल लेवल के जो लोग हैं यानी कि जो top level, supervisory, operational level, middle level, तो मिडिल लेवल के जो लोग हैं वो दोनों यानी कि ऑपरेशनल जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं उस सबको कोऑर्डिनेट करके एक साथ आगे बढ़ने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, वो हमारा जो मिडिल लेवल है यानी कि मध्य स्तर के जो लोग हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। सो आगे बढ़ते हैं अपन लोग क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। So it involve leading, influencing and motivating the employee to perform the assigned task. Highlight which function of management. तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट दी है, आपसे पूछा है कि कौन सा फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट आप इसमें दिख रहा है। सो, ये हिंदी में पढ़िए आप लोग क्वेश्चन जो है, जिसको इंग्लिश में नहीं समझ में आ रहा है वो हिंदी में रीड कर सकता है, जिसको हिंदी में नहीं समझ में आ रहा है वो इंग्लिश में रीड कर सकता है। मैं दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन को रीड कर दे रहा हूँ ताकि सारे बच्चों को समझ में आए। सो, इसमें कर्मचारियों को सौंपा गया कार्य करने के लिए नेतृत्व करना, प्रभावित करना और प्रेरित करना शामिल है। प्रबंधन के किस कार्य को हा-, ये हाईलाइट करता है? डायरेक्टिंग को हाईलाइट करता है या प्लानिंग को हाईलाइट करता है, कंट्रोलिंग को हाईलाइट करता है या स्टाफिंग को हाईलाइट करता है? तो डायरेक्टिंग क्या है? रास्ता दिखाने वाला। प्लानिंग क्या है? योजना, यानी कि जो हम योजना टारगेट बनाए हैं उसको कैसे अचीव करेंगे वो सारी चीज़ें इसमें रहती हैं। कंट्रोलिंग क्या है कि हम कैसे चीज़ें को करने वाले हैं वो सारी चीज़ें कंट्रोलिंग में आया। और स्टाफिंग में क्या है, हम नए नए स्टाफ को एंगेज करते हैं, सारी चीज़ें उन्हें बताते हैं क्या कहाँ पे कैसे होना है, तो आपका स्टाफिंग होता है। तो कौन से कौन से फेज में, यानी कि कौन से एक्टिविटीज़ में, कौन से क्या तो क्या कहें पार्ट में, कौन से फंक्शन में, एग्जैक्ट वर्ड फंक्शन में ये बातें बताई जाती हैं जिसमें कर्मचारियों को हम लोग मोटिवेट करते हैं, जिसमें हम लोग कर्मचारी को प्रेरित करते हैं कि आप इस काम को नेतृत्व करिए, उनको काम असाइन करते हैं, उनको मोटिवेट करते हैं ताकि वो काम को अच्छी तरह से परफॉर्म कर सकें। सो ये काम होता है कौन से फंक्शन में, स्टाफिंग फंक्शन में। स्टाफिंग फंक्शन में हम अपने जो भी हमारे एम्प्लॉय हैं उनको मोटिवेट करते हैं, उनको बताते हैं कि ये काम आपको ऐसे करना है, ऐसे करना है, वो काम उनको दिया जाता है, वो काम को असाइन करते हैं और वो काम। ओके, सो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है कि when a superior does not fulfil the promise to raise the salary wages of worker on achievement of target effectively and efficiently, it is a violation of. So यहाँ पे क्वेश्चन है कि जब एक सुपीरियर अपने कहे वादे को पूरा नहीं करता है, कि मतलब किसी ने, उसने एक सुपीरियर ने वादा किया अपने वर्कर से कि अगर आप इस जो आपको टारगेट दिया जा रहा है आप इसको इफेक्टिवली एंड इफिशिएंटली पूरा कर देते हैं तो मैं आपकी सैलरी बढ़ाऊंगा, लेकिन इस वादे को उसने पूरा नहीं किया, तो कौन से रूल का वायलेशन किया, कौन से रूल को नहीं निभाया? Principle of discipline, first option जो है प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन यानी कि अनुशासन का प्रचार है। सेकंड है प्रिंसिपल ऑफ रिम्यूनरेशन यानी कि पारिश्रमिक के प्रधान। एंड जो थर्ड ऑप्शन, एक सेकेंड ये थोड़ा स्लो चल रहा है। एंड थर्ड ऑप्शन है आपका both A and B, and fourth option जो है वो आपका नन ऑफ द अबव है। तो कौन से प्रिंसिपल का इसने उल्लंघन किया, कौन से वो, वो कौन से जो प्रिंसिपल है उसका वायलेशन किया, यानी कि जब कोई वरिष्ठ अधिकारी अपने सुपीरियर, सॉरी अपने जूनियर यानी अपने सबॉर्डिनेट से कहता है कि अगर आप इस टारगेट को इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली अचीव कर लेंगे तो मैं आपकी सैलरी बढ़ाऊंगा, लेकिन इस कहे वादे को उसने पूरा नहीं किया, तो कौन से रूल का वायलेशन किया? आपके ऑप्शन है प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन यानी कि अनुशासन का प्रचार, प्रिंसिपल ऑफ रिम्यूनरेशन यानी पारिश्रमिक के प्रधान, एंड थर्ड जो आपका है both A and B, and fourth जो है आपका नन ऑफ द अबव है। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है आपका, आई होप अभी तक आप लोगों ने ऑप्शन जो आपको सही लग रहा होगा उसको सेलेक्ट कर लिया होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन है, यानी कि प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन अनुशासन का प्रचार है, जो ये जो रूल है आपका इसका उसने वायलेशन किया। इस रूल के तहत जो भी आपने वादा किया है, जो भी आपने अपने सबॉर्डिनेट को बोला है कि अगर आपने इस टारगेट को पूरा किया मैं आपकी सैलरी बढ़ाऊंगा या आपको टूर पैकेज दूंगा या कुछ भी अगर आपने कहा, अगर आप उसको कहे अपने वादे को पूरा नहीं करते हैं तो आप प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन का उल्लंघन करते हैं, यानी कि आप जो वादा कर रहे हैं आपको उसको निभाना चाहिए। एंड जो आपने अपने, अपने सबॉर्डिनेट को बोला है, जो भी उनके लिए रेम्यूनरेशन या फिर जो भी उनकी सैलरी पैकेज जो भी बढ़ाने के लिए कहा है उसको आपको पूरा करना चाहिए। इससे जो है मैंने जो आपके सबॉर्डिनेट्स हैं वो और मोटिवेट होंगे और वो अच्छी तरीके से काम करेंगे और इफेक्टिवली और एफिशिएंट वे में काम करेंगे, जिससे ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव किया जा सकता है।
तो वहाँ पे कौन सा क्वेश्चन, कौन सा ऑप्शन सही था? Principle of discipline. अगला क्वेश्चन है 17, क्वेश्चन नंबर 17, Management principle provide, यानी कि प्रबंधन सिद्धांत प्रदान करते हैं। क्या प्रदान करते हैं? इसके ऑप्शन है readymade solution to marginal problem, guideline for marginal action, guarantee for success of an organisation, यानी कि ऑल ऑफ द अबव। इसका हिंदी में मैं, मैं एक बार रीड कर देता हूँ जिसको ना समझ में आए उनके लिए, यानी कि प्रबंधन प्रबंधन सिद्धांत प्रदान करते हैं। क्या प्रदान करते हैं? प्रबंधकीय समस्याओं का रेडीमेड समाधान, प्रबंधकीय कार्रवाई के लिए निर्दे-, दिशा निर्देश, किसी संगठन की सफलता की गारंटी या ऑल ऑफ द अबव। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है हमारा गाइडलाइन फॉर मैनेजरियल एक्शन, यानी कि जो Management है वो हमें बस एक गाइडलाइन प्रोवाइड करते हैं कि आप इस, इस सिचुएशन में ये ये काम कर सकते हैं, ऐसे ऐसे काम कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई Management प्रिंसिपल आपको प्रोवाइड कर दिया गया वो हर एक प्रॉब्लम में उसी तरीके से काम करे। कोई प्रि-, कोई अगर Management है, कोई किसी की सोचने की क्षमता अलग होगी, वो उस प्रिंसिपल को अलग तरीके से यूज़ करेगा, किसी की सोचने की क्षमता कुछ और होगी तो वो उस प्रिंसिपल को किसी और तरीके से यूज़ करेगा। तो रेडीमेड सोल्यूशन तो नहीं हो सकता क्योंकि सबकी सोचने की क्षमता अलग-अलग होती है, सब अपने विचार से सोचेंगे, अपने अलग-अलग सिद्धांत, अपने अलग-अलग तरीके से सोचेंगे, तो ये ऑप्शन अप-, अपने आप एलिमिनेट हो जाता है। ये Management एज अ साइंस का जो है उसके लिए ये होगा रेडीमेड सोल्यूशन, यानी कि एक सिद्धांत जो है वो हर चीज़ में काम करेगा। अगर आप सेब को यहाँ गिराते हैं तो भी वो नीचे गिरेगा, अगर आप लंदन या अमेरिका में गिराते हैं तो भी वो नीचे गिरेगा, यानी कि ये एक रेडीमेड सोल्यूशन तो नहीं है वो, क्योंकि वो हर प्रॉब्लम में अलग-अलग सोच, जो लीड करता है वो अलग-अलग से डिसीजन लेगा, अलग-अलग तरीके से सोचेगा, तो यानी कि ये रेडीमेड सोल्यूशन तो नहीं हो सकता। Guarantee for success of an organisation, ये गारंटी भी नहीं देता है, यानी कि अगर ये आप Management प्रिंसिपल लगाते हैं तो आप और गारंटी होगी आपके ऑर्गेनाइजेशन सक्सेस करेगा ही करेगा, तो इसकी गारंटी नहीं देता है Management प्रिंसिपल। Management प्रिंसिपल बस आपको एक गाइडलाइन प्रोवाइड करता है कि ऐसे ऐसे आपको काम करना है, अगर ये सिचुएशन आती है तो आप ऐसे ऐसे काम कर सकते हैं। तो ये क्या है, बस हमें गाइडलाइन प्रोवाइड करता है। ओके ठीक है, तो इसका जो आंसर है वो है कि Management प्रिंसिपल क्या है, ये बस मैनेजरियल एक्शन को गाइडलाइन प्रोवाइड करता है कि आप ऐसे ऐसे काम कर सकते हैं। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैंग प्लांक क्या है, यानी कि गैंग प्लांक क्या है। गैंग प्लांक बेसिकली क्या होता है, एक आप समझिए सर्कुलर चेन है, ठीक है, एक सेकेंड, कुछ गलत बन गया। बेसिकली आप गैंग प्लांक को समझिए, जैसे कि मैंने आपको lower level mid, super level, sorry lower level, middle level and supervisory level, top level के बारे में बताया था। जैसे कि यहाँ पे टॉप लेवल हो गया, यहाँ पे आपका मिडिल लेवल हो गया और ये आपका सुपरवाइजरी लेवल हो गया, ठीक है। तो गैंग प्लांक बेसिकली ये होता है जहाँ पे जो टॉप लेवल के लोग हैं वो डायरेक्ट आपके सुपीरियर, सुपीरियर सुपरवाइजरी लेवल के जो लोग हैं उनसे कोऑर्डिनेट, उनसे कोऑर्डिनेट करते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, तो इसको गैंग प्लान कहते हैं। यानी कि जो सर्कुलर चेन है उसमें जो शॉर्टकट है उसको हम लोग गैंग प्लान कहते हैं। जब ये डायरेक्ट इनसे, इनके थ्रू नहीं जा करके डायरेक्ट इनसे कम्युनिकेट करते हैं तो उसको हम लोग शॉर्टकट, ये इनके लिए एक तो शॉर्टकट हुआ ना। पहले तो अगर मान लीजिए कोई ये इनको अगर डिसीजन या कोई भी प्लान या पॉलिसी बतानी होती लो सबऑर्डिनेट लेवल पे, तो क्या करते हैं, पहले तो मिडिल लेवल को बताते हैं, मिडिल लेवल से वो नीचे चीज़ें पहले वो मिडिल लेवल को बताते हैं, फिर मिडिल लेवल से नीचे आता यहाँ पे सुपरवाइजरी लेवल में, और ये फिर आता है यहाँ पे लास्ट स्टेज पे। तो ये प्रोसेस काफ़ी डीले हो जाता है, काफ़ी लंबा हो जाता। तो इसलिए जो गैंग प्लैंक है वो एक शॉर्टकट है, यानी कि टॉप लेवल से डायरेक्ट आप लोअर लेवल पे कम्युनिकेट कर सकते हैं, उसी को हम लोग गैंग प्लैंक गैंग प्लैंक कहते हैं। तो अब इसका ऑप्शन देख लेते हैं कि गैंग प्लैंक बेसिकली है क्या। Shortcut in a circular chain, जैसा कि मैंने आपको अभी डेफिनेशन बताया तो उसमें आपको समझ आ गया होगा कि ये क्या है। For keeping all the raw material and input ready, यानी कि सभी कच्चे माल और इनपुट को तैयार रखने के लिए गैंग प्लैंक है। For making team among subordinate, तो टीम सबॉर्डिनेट जो है उनके बीच टीम बनाने के लिए या तो ये होता है, तो ये तीनों में से तो कोई नहीं है। आगे एक लोग लास्ट ऑप्शन हम लोग देखते हैं, या तीन नन ऑफ द अबव, तो जो लास्ट ऑप्शन है वो नन ऑफ द अबव है। तो आप लोग अभी जो मैंने आपको जितनी भी डेफिनेशन बताई उसके अकॉर्डिंग आप बताइए इसका आंसर क्या होगा। सो, कई बच्चों ने अब तक आंसर दे दिया होगा। सो बेसिकली इस क्वेश्चन का आंसर है आपका shortcut, shortcut in a circular chain, यानी कि सर्कुलर चेन में एक शॉर्टकट है। जब भी हम टॉप लेवल से डायरेक्ट लोअर लेवल पे कम्युनिकेट करते हैं तो हमारा गैंग प्लान का हिस्सा बन जाता है। अब पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। So question number 19, organisation interest supersede employee interest is indicated in. कर्मचारियों के हित की जगह संगठन का हित देखा गया है, ये कौन सा प्रिंसिपल है? Principle of subordination of individual interest to general interest, यानी कि सामान्य हित के लिए व्यक्तिगत हित की अधीनता का सिद्धांत। प्रिंसिपल ऑफ इनिशिएटिव यानी कि पहल का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन अनुशासन का सिद्धांत, और principle of esprit de corps, esprit de corps का सिद्धांत। तो ये कौन सा प्रिंसिपल है जहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन गोल को और मतलब इंपॉर्टेंस दी जाती है रेदर देन आपके इंडिविजुअल गोल को। तो ये हमारा जो है कौन सा प्रिंसिपल है? Principle of subordination of individual interest to general interest, यानी कि ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पे हम अपने सामान्य हित के लिए व्यक्तिगत हित की अधीनता का सिद्धांत, यानी कि हम अपने जो व्यक्तिगत हित है उसको साइड करके जो ऑर्गेनाइजेशनल ऑर्गेनाइजेशन का जो हित है, यानी कि हमारा जो संगठन है उसके हित के लिए चीज़ें देखा जाती देखी जाती हैं। हम अपने पर्सनल इंटरेस्ट को, पर्सनल जो प्रॉफिट है हम उसको साइड करते हैं और जो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, ऑर्गेनाइजेशनल ग्रोथ के लिए जो प्रॉफिट है उसके बारे में सोचते हैं कि उसका कैसे प्रॉफिट हो सकता है। कई बार ऐसा होता है कि आप मान लीजिए आपको कोई वर्कर है वो सामान खरीदने गया, ठीक है, अब वो सामान उस दुकान से खरीदेगा जहाँ पे उसको या तो वो मिले, कुछ कमीशन मिले। अगर रॉ मटेरियल खरीदने गया तो वो उस दुकान से खरीदेगा जहाँ पे उसको कमीशन मिले, या तो वो उस दुकान से खरीदे जहाँ पे उसको ऑर्गेनाइजेशन के लिए जहाँ पे वो काम कर रहा है उसमें वहाँ के लिए आपको कच्चा सॉरी सस्ता रॉ मटेरियल मिल जाए, तो कहाँ से खरीदेगा। तो कई बार जो कमीशन वाली चीज़ है, जो वर्कर है उसको साइड करना चाहिए और वहाँ से खरीदना चाहिए, वहाँ से काम करना चाहिए जहाँ से ऑर्गेनाइजेशन गोल हो, ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव, ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिट हो सके, ऑर्गेनाइजेशन को प्रॉफिट हो सके। सो कई बार अपने प्रॉफिट, अपने इंडिविजुअल प्रॉफिट को साइड करके ऑर्गेनाइजेशनल प्रॉफिट को देखना चाहिए। तो ये कौन सा प्रिंसिपल होता है? So principle of subordination of individual interest to general interest. I hope आपको ये चीज़ समझ आई होगी। सो आगे बढ़ते हैं।
Question number 20, principle of responsibility and authority insist on, यानी कि उत्तर, उत्तरदायित्व और प्राधिकार का सिद्धांत का जोर दिया जाता है। इसमें क्या एक इक्वेशन है, इसमें क्या है, प्रिंसिपल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी को, सॉरी रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड अथॉरिटी को लेके एक इक्वेशन दिया गया है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी हमेशा अथॉरिटी से बड़ी होनी चाहिए, यानी कि आपको जो जिम्मेदारी दी गई है और आपको जो अधिकार दिया गया है वो दोनों, या तो आपका जो जिम्मेदारी है वो बड़ी है या तो आपका अधिकार छोटा है। आपकी जो जिम्मेदारी दी गई है, आपका अधिकार बड़ा है लेकिन आपको जो जिम्मेदारी दी गई है वो छोटी है, और आपका जो अधिकार है और जो आपकी जिम्मेदारी है वो बराबर होनी चाहिए, या ऑल ऑफ द अबव। यानी कि एग्जाम्पल को लेके इसको समझते हैं। जैसे कि आपको कोई जिम्मेदारी दी गई कि आपको ये ये काम करना है, ठीक है, आपको यहाँ से 200 बंडल या फिर 200 यूनिट आपको एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाना है। आपको दिया गया कि आप कार या गाड़ी नहीं यूज़ कर सकते, तो ये क्या है, आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी तो दी गई लेकिन अथॉरिटी नहीं दी गई, यानी कि आपको जिम्मेदारी दी गई लेकिन आपको वो नहीं दिया गया अथॉरिटी कि आप ऐसा उस कार का यूज़ कर सकते हैं जिससे आप ले जाइए। तो यहाँ तो आप ये तो नहीं कर पाएंगे, ऑब्वियस सी बात है आप नहीं कर पाएंगे। अथॉरिटी आपको दे दी गई कि आपको गाड़ी यूज़ करना है, खूब चीज़ आप यूज़ करिए, लेकिन आपको काम कोई नहीं करना है। तो ये भी इस केस में भी जो ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव है वो नहीं अचीव हो पाया, ऑर्गेनाइजेशन गोल जो है उसको नहीं अचीव हम लोग कर सकते। रिस्पॉन्सिबिलिटी हमेशा आपके अथॉरिटी के बराबर होनी चाहिए, यानी कि जितनी जिम्मेदारी है उतना ही आपका अधिकार भी होना चाहिए, उतना भी आप अधिकारी जो भी आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है उतना ही आपको अधिकार देना चाहिए कि हाँ आप ये चीज़ यूज़ कर सकते हैं, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो आपका ये अधिकार है, आपको ये अधिकार है कि आप ऐसे ऐसे काम कराइए। आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि लोगों से काम कराना है तो आपको अधिकार दिया जाएगा कि हाँ आप उनको ऐसे ऐसे काम करा सकते हैं, आप उनको पनिश कर सकते हैं। तो जितनी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उतनी ही आपकी अथॉरिटी होना चाहिए, उतना ही आपका अधिकार होना चाहिए जितना का आपका उत्तरदायित्व है, ठीक है। तो इस ऑप्शन, इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी है, यानी कि responsibility is equal to authority. All of the तो होगा नहीं, आपकी अथॉरिटी हमेशा आपके रिस्पॉन्सिबिलिटी से बराबर होनी चाहिए, ठीक है। आई होप आपको ये चीज़ें समझ आई होंगी। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर नंबर 1 कंप्लीट होता है। अब से जो भी क्वेश्चन है वो हम लोग चैप्टर नंबर 2 से पढ़ेंगे। ओके, सो यहाँ पे क्वेश्चन है unity of command, unity of command consist insist on, तो आदेश की एकता पर जोर देता है। क्या जोर देता है? Order from a single superior, one boss one employ, match between order and different bosses, all of the above. यानी कि unity of command insist on, एकता, एक आदेश की एकता पर जोर देता है। यानी कि मान लीजिए एक ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पे कई सारे वर्कर काम कर रहे हैं। अब सारे वर्कर पे एक मैनेजर या एक बॉस तो हो नहीं सकता, एक ग्रुप ऑफ वर्कर्स के लिए एक बॉस होगा, ठीक है। तो इसमें यह बताया गया है कि अगर कोई मान लीजिए कोई आदमी काम कर रहा है, ठीक है, उसको एक बॉस आके कहा कि आप इस काम को छोड़ के वो काम करिए, ठीक है, वो वो काम करने लगा, तब तक दूसरा बॉस आके कहा आप वो काम क्यों कर रहे हैं, ये काम आपको करने के लिए कहा गया था तो आप इस काम को क्यों छोड़ दिए।
तो ये क्या होता है, यहाँ पे जो वर्कर है वो कंफ्यूज हो जाएगा कि किसका काम पहले करना है किसका नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे इस कंफ्यूजन को बचने के लिए एक बनाया गया था, एक चीज़ें बनाई गई जिसपे ऑर्डर न दिया जाए, जिसपे एक वर्कर को एक ही बॉस से ऑर्डर दिया जाए, कई सारे बॉस का वो ऑर्डर सुनेगा तो खुद कंफ्यूज हो जाएगा और काम जो है वो नहीं कर पाएगा। तो ये होता है हमारा यूनिटी ऑफ कमांड। तो यूनिटी ऑफ कमांड क्या है? Order from a single superior, one boss one employ, match between order and different boss and different bosses, या ऑल ऑफ द अबव। तो order from a single superior यानी कि एक ही सुपीरियर से अगर उसको ऑर्डर मिले तो वो काम को और अच्छे से कर सकता है और काम को जल्दी कर सकता है और काम को, सॉरी, प्रोडक्टिव बना सकता है और काम को अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन के प्रॉफिट के लिए वो काम कर सकता है, ठीक है। वन बॉस वन एम्प्लॉय के हिसाब से अगर काम करे तो काफ़ी ज़्यादा बॉस हो जाएंगे, काफ़ी ज़्यादा एम्प्लॉय हो जाएंगे। सौ अगर सौ एम्प्लॉय काम कर रहे हैं तो सौ बॉस भी रखना पड़ेगा, तो ये काफ़ी दिक्कत का काम हो जाएगा। Match between order and different bosses यानी कि आदेशों के विभिन्न मालिकों के बीच मिलान करना, ये भी नहीं हो सकता। And all of the above, तो इसका आंसर हो गया ही नहीं। So unity of command basically ये है कि जो आपको ऑर्डर मिल रहा है वो एक ही बॉस से मिले, अलग-अलग बॉस से अगर आपको ऑर्डर मिलेगा तो जो वर्कर है वो खुद कंफ्यूज हो जाएगा कि किसका काम करना है, किसका नहीं करना है, किसका पहले करना है, किसका बाद में करना है। So unity of command is equal to order from one boss, one superior. Frequently transfer and turnover of employ led to violation of, यानी कि कर्मचारियों का बार बार एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करना क्या है? प्रिंसिपल ऑफ इनिशिएटिव यानी कि पहल का सिद्धांत, principle of stability and personnel स्थिरता और कर्मियों का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन और लास्ट में होगा आपका नन ऑफ द अबव। तो frequent transfer and turnover of employ led to the violation of, कौन से रूल का वायलेशन हो रहा है यहाँ पे? सो प्रिंसिपल ऑफ इनिशिएटिव यानी कि पहल का सिद्धांत, इसमें तो कुछ इनिशिएटिव है नहीं तो ये ऑप्शन अपने आप एलिमिनेट हो जाएगा। प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन यानी कि डिसिप्लिन यानी कि यहाँ पे कुछ अनुशासन का जो है वो रूल का उसका वायलेशन तो नहीं हो रहा है, ये भी नहीं होगा। लास्ट में आपका नन ऑफ द अबव वो भी नहीं होगा। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है principle of stability and personnel. Stability and personnel जो रूल है, प्रिंसिपल यानी कि सिद्धांत है, इसमें ये बताया गया है कि लोग जो वहाँ पे काम कर रहे हैं उनको एक प्रॉपर टाइम पीरियड दिया जाए वहाँ पे काम करने के लिए, वहाँ पे अपने आप को प्रूव करने के लिए। तो इसमें frequent transfer and turnover of employ led to the violation of कौन से रूल का वायलेशन हो रहा है? Principle of stability and personnel का। तो इस रूल का यहाँ पे वायलेशन हो रहा है। कर्मचारियों का बार बार स्थानांतरण और टर्नओवर के उल्लंघन होता है, कौन सा होता है? Principle of stability and turnover यानी स्थिरता और कर्मियों का सिद्धांत।
सॉरी लास्ट में था प्रिंसिपल ऑफ स्पिरिट ऑफ। तो बेसिकली उसका आंसर वही था ऑप्शन नंबर बी, यानी कि principle of stability and personnel. बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 24 है कि सिंप्लीफिकेशन टेक्निक इंसिस्ट ऑन, यानी कि सरलीकरण तकनीक जोर देता है using simple method of production, more variety of product, element, elimination of unnecessary diversity of product size and types और ऑल ऑफ द अबव। यानी कि सरलीकरण तकनीक जोर देता है, किस चीज़ पे जोर देता है? उत्पादन की सरल विधि का उपयोग करना, उत्पादक का अधिक किस्म, और थर्ड ऑप्शन जो है वो आपका है उत्पादक आकार और प्रकारों की अनावश्यक विविधता का उन्मूलन and all of the above. तो बेसिकली इस क्वेश्चन का आंसर है eliminatory of unnecessary diversity of product size and types. तो ये जो है सिंप्लीफिकेशन टेक्निक कंसिस्ट ऑफ, तो सिंप्लीफिकेशन टेक्निक क्या है? तो जो अननेसेसरी प्रोडक्ट बन रहे हैं उनको हम लोग एलिमिनेट कर दें, उनका प्रोडक्शन कम से कम हो, जो साइज शेप और उनका जो वेट है उस पर हम लोग ध्यान दें और उसको ज़्यादा से ज़्यादा एलिमिनेट करने की कोशिश करें। सर आपका ट्वेंटी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ है, the main, main objective of fatigue study is to eliminate training movement of worker, to decide number of duration and frequency of break interval, to differentiate productive and non productive movement of worker, and जो लास्ट में है आपका, एक सेकेंड, जो लास्ट ऑप्शन है वो आपका है ऑल ऑफ द अबव। तो फैटिग स्टडी क्या है? तो फैटिग स्टडी बेसिकली ये है कि वो एक स्टडी है जहाँ पे हम लोग ये चीज़ें जानते हैं कि वर्कर को कितने कितने टाइम पे ब्रेक देना है, कब उनसे ब्रेक कर, कब काम कराना है, कितने घंटे बाद काम के बाद उन्हें ब्रेक देना है, कब उनको रेस्ट देना है, कैसे उनका काम कराना है। तो ये जो स्टडी होता है उसको हम लोग फैटिग स्टडी कहते हैं। तो ऑप्शन एक बार हम लोग पढ़िए, थकान अध्ययन का मुख्य उद्देश्य है to eliminate tiring movement of worker, श्रमिक का थकाऊ आंदोलन, सॉरी आंदोलनों को खत्म कम करना, तो ये तो होगा नहीं। To decide number duration and frequency of break interval, break अंतराल की संख्या, अवधि और आवृत्ति तय करने के लिए, तो इसका आंसर यही होगा to decide number duration and frequency of break interval, यानी कि कितने घंटे के काम के बाद उन्हें ब्रेक देना है। थर्ड जो ऑप्शन है to differentiate productive and non productive movement of worker, यानी कि श्रमिकों का इधर से उधर जो घूमना, घूमते रहते हैं, फिरते रहते हैं बिना काम के, इधर से उधर जो मूवमेंट रहता है उसको कम करना। तो बेसिकली ये तो ऑप्शन होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। जो आपका सही ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, यानी कि to decide number, to decide number duration and frequency of break interval, यानी कि कितने घंटे के काम के बाद उन्हें ब्रेक देना है, इसी की स्टडी को हम लोग कहते हैं फैटिग स्टडी। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ, यानी कि technique of mental revolution is based on the principle of, यानी कि मानसिक क्रांति मानसिक क्रांति की तकनीकी सिद्धांत, मानसिक क्रांति की तकनीकी सिद्धांत पर आधारित है। Harmony not discord, science is not a rule of thumb, principle of responsibility and authority and all of the above. यानी कि मानसिक क्रांति की तकनीकी सिद्धांत पर आधारित है, सद्भाव कलह नहीं, विज्ञान अंगूठे का नियम नहीं है, जिम्मेदारी और अधिकार का सिद्धांत या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका जो आंसर है वो है हार्मोनी नॉट डिस्कॉर्ड। सो मानसिक क्रांति तकनीकी सिद्धांत पर आधारित है कौन से पे? Harmony not discord. Okay, I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ आ रही हैं। बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। तो principle of order insist on, यानी व्यवस्था का सिद्धांत पर जोर देता है। क्या जोर देता है? Order from single superior, fix and right place for every man and material. हर आदमी की एक सही प्लेस रहे कि हाँ कोई अगर सामान आप खोजने गए तो वो उसी जगह पे रखा रहे, नहीं ये नहीं कि आप उसी में एक घंटे दो घंटे लगा दी सामान खोजने में। तो जो एक चीज़ है वो ऑर्डर एक उसका फिक्स रहे कि हाँ एक सामान अगर रखा है तो मैं अगर एक काम आदमी काम कर रहा है तो वहीं काम कर रहा है, अगर आपको उससे काम है तो आप वहीं पे जाके मिल सकते हैं उससे। कोई सामान आप खोजने गए तो उसका एक प्रॉपर प्लेस है वहीं पे रखा हुआ, आप पे जाके आप खोज सकते हैं उसे। Employee must work as per order of superior only, तो जो कर्मचारियों का सुपीरियर जो ऑर्डर देगा उसी के हिसाब से एम्प्लॉय को काम करना है। वन बॉस वन कमांड, यानी कि एक मालिक एक आदेश। तो principle of order consist on, insist on, तो प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर किस पे काम करता है? Order from single superior. So basically ये तो इसका कोई रोल यहाँ पे होगा नहीं। Employee must work as per order of superior only, तो ये भी ऑर्डर, तो ये वाला जो ऑप्शन था वो तो हट गया, इसमें से एलिमिनेट हो गया। सो अब आपको देखना है principle of order insist on, तो किस पे इंसिस्ट करता है? जो आपको ऑर्डर मिलता है प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर, यानी कि जो व्यवस्था का सिद्धांत है वो किस पे इंसिस्ट करता है? Order from single superior, employee must work on as per order of superior only, and जो थर्ड है वो वन बॉस वन कमांड। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है order from single superior. Okay, so इसका जो आंसर है ऑर्डर फ्रॉम सिंगल सुपीरियर, यानी कि आपको अगर एक आदमी से ही ऑर्डर मिलेगा तो आप ज़्यादा अच्छे से काम कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू फेयल, फेयल आप जानते होंगे फेयल कौन है। फेयल प्रिंसिपल आपने 14 प्रिंसिपल दिए हैं और Management को लेके, तो वो क्या है उनके, उनके अनुसार एक नियम यहाँ पे कुछ दिया गया स्टेटमेंट, उसमें आपको बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है, ठीक है। So organisation must use policy of centralisation, organisation हमेशा केंद्रीकरण की नीति का उपयोग करना चाहिए। Organisation must use the policy of decentralisation, यानी कि संगठन को विवेक विकेंद्रीकरण की नीति का उपयोग करना चाहिए। ऑर्गेनाइजेशन को सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन दोनों यूज करना चाहिए या नन ऑफ द अबव। तो फेयोल के अनुसार जो स्टेटमेंट ये है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए है, ये तो गलत है। ऑर्गेनाइजेशन में सेंट्रलाइजेशन ही पूरा चीज़ नहीं हो सकता, कुछ चीज़ें आपको डिसेंट्रलाइज भी करनी पड़ेंगी।
पूरी तरीके से आप डिसेंट्रलाइज भी नहीं कर सकते ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसीज़ को। So organisation must use the combination of centralisation and decentralisation, यानी कि संगठन को केंद्रीकरण और विवेक-, विकेंद्रीकरण की योजना संयोजन का उपयोग करना चाहिए। यानी कि एक ऑर्गेनाइजेशन है तो वहाँ पे आपको सेंट्रलाइजेशन से भी एंड डिसेंट्रलाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसीज़ को सेंट्रलाइजेशन, सेंट्रलाइज भी करना चाहिए और डिसेंट्रलाइज भी करना चाहिए। Option number none of these तो होगा नहीं। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी है, यानी कि एक जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें सेंट्रलाइज भी होना चाहिए एंड डिसेंट्रलाइज भी होना चाहिए। Question number 29, the principle of management can be change according to prevailing situation in organisation. So ये किस चीज़ को दिखाता है? अगर आप Management प्रिंसिपल को अपने अनुसार चेंज कर सकते हैं, अपने सिचुएशन के अनुसार चेंज कर सकते हैं, तो ये क्या दिखाता है Management के, Management के कौन से चीज़ को दिखाता है? Management फ्लेक्सिबल है, Management बिहेवियरल है, Management यूनिवर्सल है या Management साइंटिफिक है। तो जब भी कोई चीज़ फ्लेक्सिबल रहेगा, लचीला रहेगा, यानी कि Management जो है वो लचीला है, उसको आप अपने अनुसार यूज़ कर सकते हैं, अपनी सिचुएशन के अनुसार यूज़ कर सकते हैं। तो ये Management कौन सी चीज़ को दिखाता है? Management एज एन आर्ट को दिखाता है। यहाँ पे आप अपनी चीज़, अपने सिचुएशन के अनुसार Management में, Management के प्रिंसिपल को यूज़ कर सकते हैं, वो होता है हमारा फ्लेक्सिबल। यानी कि Management आपका क्या है, Management कौन सा सिचुएशन है यहाँ पे, सॉरी Management क्या दिखा रहा है, Management फ्लेक्सिबल है। जहाँ पे आप अपने सिचुएशन के अनुसार Management के प्रिंसिपल को चेंजेस ला सकते हैं, तो वो कौन सी चीज़ को दिखाता है, Management क्या है, फ्लेक्सिबल है यहाँ पे, तभी ना आप अपने अनुसार उसको चेंज कर सकते हैं। ओके, सो अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ। तो administrative principle were given by, administrative principle किसके द्वारा दिया गया था? हेनरी फेयोल के द्वारा दिया था, दिया गया था। किसके द्वारा दिया, दिया गया था एडमिनिस्ट्रेटिव प्रिंसिपल? हेनरी फेयोल के द्वारा दिया गया था। Management is a single activity, true और फॉल्स? Management एक आदमी का ही एक सिंगल एक्टिविटी है, है या नहीं है? प्रबंधन एक एकल गतिविधि है, है या नहीं? ट्रू फॉल्स। तो बेसिकली इसका आंसर फॉल्स ये होगा, क्योंकि Management कई सारे स्टेप्स का कलेक्शन है, कई सारी सीरीज है, कई सारे स्टेप्स हैं Management में होते हैं, तो Management एक सिंगल एक्टिविटी नहीं है। Management इज डायनामिक, यानी कि Management गतिशील है। बेसिकली यस, Management गतिशील है, Management is a dynamic. Okay, Management is intangible, Management को हम लोग देख नहीं सकते हैं, बिल्कुल सही बात है, Management को हम लोग देख सकते हैं। Management कहीं आप स्कूल में गए, कहीं का Management बढ़िया है, ठीक है, तो आप उसको Management टेंजिबल नहीं है, आप उसको छू नहीं सकते। Management is intangible, sorry tangible नहीं है, ठीक है, उसको आप छू नहीं सकते हैं, आप महसूस बस कर सकते हैं Management को, आप महसूस कर सकते हैं हाँ इस और हॉस्पिटल का Management बढ़िया है, यहाँ का बढ़िया है। Management ऐसी चीज़ नहीं है कि आप उसको छू सकते हैं, देख सकते हैं, Management को आप बस महसूस कर सकते हैं। तो Management इंटेंजिबल है, ओके सही बात है। टेंजिबल वो चीज़ें होती हैं जिसको हम लोग देख सकते हैं, छू सकते हैं, इंटेंजिबल जिसको हम बस महसूस कर सकते हैं। Management is a activity of top level, नहीं, Management बस टॉप लेवल की एक्टिविटी नहीं है, इसको सब सॉरी सुपीरियर मिडिल लेवल और जो सबॉर्डिनेट लेवल होते हैं, यानी कि थर्ड लेवल जो होता है वो भी इसको यूज़ करता है। Management हर एक फेज़ में यूज़ होता है, चाहे आपका घर हो, चाहे स्कूल हो, चाहे आपका ऑफिस हो, चाहे कहीं कोई भी जगह हो, आप हर जगह Management करते हैं। Management principle have universal validity, यह ऑब्वियस सी बात है, Management की जो प्रिंसिपल है उसकी यूनिवर्सल वैलिडिटी होती है, नहीं होती है ये, क्योंकि इसको अपने अनुसार चेंज किया जा सकता है। जैसे साइंटिफिक ये नहीं है कि आप अगर यहाँ पे भी वही चीज़ काम कर रही है आपके लिए तो आप कहीं और जाके काम करेंगे तो भी वो चीज़ आपके लिए उतनी ही कारगर साबित होगी, उतनी ही काम करेगी आपके लिए, नहीं, ऐसा नहीं होता है। Management प्रिंसिपल जो है वो यूनिवर्सल वैलिडिटी नहीं है। हालाँकि Management, Management जो प्रिंसिपल है वो हर जगह यूज़ होते हैं, लेकिन उसका यूनिवर्सल वैलिडिटी नहीं है कि आप अगर यहाँ पे भी वही प्रिंसिपल काम कर रहा है उस सिचुएशन में तो ऑब्वियस वहाँ अगर कहीं और आप उसी प्रिंसिपल को यूज़ करेंगे तो उतना ही आपको असर मिलेगा, उतना ही रिस्पॉन्स मिलेगा। तो Management प्रिंसिपल यूनिवर्सल वैलिडिटी नहीं होती है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की तरफ। Management principle can be formed overnight. Management सिद्धांत को रातों रात बनाया जा सकता है? नहीं बनाया जा सकता। Management principle can not be formed overnight. इसमें काफ़ी रिसर्च लगती है, काफ़ी टाइम पीरियड लगता है, काफ़ी लोगों के एक्सपीरियंस लगते हैं इसको बनाने में, इसको इसके पीछे काम करने में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 37 पे। ओके, 37 कट गया। Fayol focus on work, Fayol focus on work, तो श्रमिकों पर फेयोल का फोकस था? नहीं था। उनका फोकस किस पे था? सब पे था। Question number 38, workers should be given only responsibility. Workers को बस रिस्पॉन्सिबिलिटी देना चाहिए, उनको उसके साथ अथॉरिटी नहीं देनी चाहिए। तो ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। Management को अगर वर्कर कहीं काम कर रहे हैं, उनको अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही है तो ऑब्वियस सी बात है उनके साथ उनको अथॉरिटी भी दी जानी चाहिए। जितनी जिम्मेदारी दी जा रही है उतना ही उनको अधिकार भी देना चाहिए। तो इसका आंसर होगा फॉल्स, सॉरी यहाँ पे इसका आंसर होगा फॉल्स। एंड लास्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं, जो कि है हमारा differential piece wage system violate principle of equity. यानी कि differential piece wage system equity के सिद्धांत का उल्लंघन करता है। यानी कि अगर किसी की मान लीजिए कोई ज़्यादा पोस्ट पे हो, ठीक है, तो उसकी सैलरी आप पचास हज़ार कर दिए, कोई अगर वर्कर है तो उसकी जो सैलरी है वो बीस हज़ार है। तो ये जो इक्विटी का प्रिंसिपल है उसको कहीं ना कहीं हानि पहुंचाता है। कहीं ना कहीं ये जो वर्कर है उनके मन में ये आता है कि हाँ नहीं, वो उनको ज़्यादा सैलरी मिल रही है, हमको कम सैलरी मिल रही है, इंस्पाइट कि वो हम उनसे ज़्यादा काम कर रहे हैं। तो ये कौन प्रिंसिपल, प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी को वायलेट करता है, करता है या नहीं करता है? ट्रू फॉल्स का आपको क्वेश्चन है, हाँ या ना में जवाब देना है। तो बेसिकली ये प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी को वायलेट करता है। कौन सा system? Differential piece wage system जो है हमारे प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी को वायलेट करता है। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। आपके जो भी चैप्टर 1 एंड चैप्टर 2 से जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बन सकते थे ये सारे मैंने आपको बता दिए। आप जाके इसको प्रैक्टिस करिएगा। इसके बाद मैं आपको ये शीट भी प्रोवाइड कर दूंगा जिससे आप लोग इसको और पढ़ सकते हैं। और जो भी ऑप्शन आपको ग-, आप मान लीजिए पेपर जब भी आपका पेपर आ रहा है, पास में आ रहा है, तो आप पूरी वीडियो ना देखकर बस उस पीडीएफ को पढ़ लेंगे तो भी आपका काम चल जाएगा। So thank you all, thank you so much.